कि शुरुआत का जो समय है इसमें हम लोग आपको प्राणयाम के बारे में पहले बताएंगे प्रचना जी जानकारी देंगी क्या-क्या प्राणयाम है जैसा कि प्राणयाम है क्या-क्या किjektना करना है तो आज उन सभी प्रशनों को अपने जानने का हव करने प्रियास करेंगी इस प्रोग्राम में चुल आप सभी लोगों को किया है एक फ्रोग्राम का सेशन एक खतम होने के बाद जो प्रैक्टिकल है वो भी हम करेंगे उसके बाद आप अम लोग को प्रियास करेंगी कि वो भी आपको उत्तर दें जहां अपना पुला रूम हो तो इसी तरीके से और भी जैसे जैसे आगी प्रोग्राम बढ़ेगा और आगी की जो भी सीज़ेंगी और शुरू करते हैं हुआ व interrupt कर दो मैं लिक भी साँष्पि कर रहा हुआ कि अजिए झ्भि रखाइं रहीं कि पोड़ी एक आसमेड़ें फिरेंग अटिकना इंपर्जां कि नहीं हैं तेल्ग इकना इकना इपना इंपोर्च पार्एंड के रहें परिद आमने का सिना इनने कि अ कि आज आज में पिता है इनकिम है जए श्डुव प्रिया परिख है मेरे स्क्रें पर रिकॉर्डिंग आरा लिक्षा हुआ है। ने होगा कोई की तीर दीन होगा कोई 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 की इन हो आपके सुस्वर्णा कोई इसकी हो आपके सुष्णा हो धेके अची तुम अवाज क्लियर ने आरे की अचीन अभी ठीक आ रही है भी अबस को एंपको इसफार कि इस पढ़ी कि इसने हम पर रहे हैं कि श्वास कितना इंपोंटेटें हैं व्यूंद इस श्वास की टेक्निक के साथ करते हैं कि शुआ है तो जब हम किसी टेक्निक के साथ इस श्वास को बढ़ने शोटे में उसके आगे है प्राना अयाम को अगज़ हम तो विश्व में डिवाइट करें तो उसका मतलब बिधा है प्रान प्लस आयाम अयाम मतलब स्ट्रेच करना नहीं कि इस पुछना आप मंबा स्ट्रेच कर सकते ह जब हम श्वास को लंबा भगते लिए तो इसको प्रानायाम शव्थ बोला अब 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 अगर आप देखें कि योग के बारे विश्वास करते हैं तो यह स्ट पर स्ट्रेच कि आजाता है जैसकि एक तरश्टांप बोले तो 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 आप अप श्रुन करते हैं तो तार्या तो सबसे पहले हमको कुछ रियम का पालंग करना पड़ता है कुछ ऐसे नियम बनाएं कि आपने अंदर की शुष्धी करना अगर आपके पस बहुत से बिक्षार आपके क्वाम में चलू रहने हैं किसे इसाद अगर आपको लगता है कि अच्छा नहीं लग रहा है या घृष्धी करना है या पी लिए एक अधनर से अपने भावशे अल्पछ नहीं है नहीं है तो यह और दूंपनों कि पालन कि श्यम के अद्विश्य का रहन कि उसके बार अपने शरीय की शुएकि शुथी होती है जब आपके आजन कर गरें है और अजन करें आजन करें पा जिसारी तो लोगों के आपना जारे हैं तो अशरी आवाज आरे हैं को अजय को आरे हैं इस दो आरे हो है अशलिया वाज आरे है कि य॥ाट प्लीज आप अनुछ प्रिकुए निए कि भी आपने टूने की घंकरते हमाजादेरिया है अब प्रिकु आपके अब तीक है हुए पला ठीक है प्राणायाम करते हैं उसके बारे में हम बात करेंगे देखिए हम सबसे ज्यादा जोरत पड़ती है सबसे पहले नॉस्ट्रิल की जिभ हम इंहल करते हैं तो सबसे पहले उसका काम करते है Dir are nostril के बाद जो हमारी एप सब्सक्राइं नली है वो सीधा हमारे लंग्स की तरह जाती है indhenyal करते हैं फिया जो लंग्स के दॉती जो हमारा श््वास है जब भो झते हैं तो उस में कम-स्थ-कम लंग्स के अंदर दो लंग्स पर फाइप लिटर श्वास भर सकते हैं लेकिन हम डेली रूटीन में अपनी देनिक देनी चरिया के अंदर क्या है कि श्वास हमारा इतना छोटा होता है कि मुश्किल से हम एक से दो लिटर ही श्वास भर पाते हैं तो उससे क्या होता है कि उनके लंग्स की कपैस्टी वह कम रहती है वह चूटा श्वास अंदर जाता है तो हमारे लंग्स के जो से उनको अच्छे से ऑक्सिजन नहीं मिलता है जब अगर हमने श्वास भरा तो लंग्स की कपैस्टी फाइफ लीटर है उसमें बहुत सारे हैं जिनको ऑक्सिजन डेली वेस्ट पर मिलना चाहिए अब हमारे साथ यह होता है कि जब श्वास हम छोटा भड़ते हैं तो हमारे लंग्स के अंदर जिसने भी से उन तक वहा जुदना यह दोनों तरह के कॉंट्रेक्शन भी होता है और इक्सपेंडेशन भी होता है वह प्रोपर धंसे नहीं हो पाता इसलिए आपने देखा कि जो भी जो लोग जो जिनको ऑबिसीती है जो मटापे के शिकार है या जो ज्यादा कर बीमार लोग रहते हैं वह ज्याद तो उसका कारण क्या है उनका श्वास बहुत छोटा है उस छोटे होने के कारण पूरी नहीं हो पाती अब जो योग से जूटते हैं यानि के जो डेली प्राणायाम कर रहे हैं जो थोड़ा वॉक करते हैं किसी तरह कभी वर्क आउट करते हैं तो आपने देखा जब आप य सब्सक्राइब करते हैं तो जैसे जैसे हम वर्क आउट करते हैं हमारी बॉड़ी की नीड होती है कि हमको ज्यादा से ज्यादा ऑक्सिजन भरना है तो उससे क्या होगा जहां आप एक लिटर तक श्वास भर रहे थे आफ्टर योग आप तर कोई भी तरह का वर्काउट की प्राक्टिस याद वॉफिंग के बाद हमारे लंग्स की के बढ़ना शुरू होती है यादि कि आप धिरे-धिरे इंहेल और ज्यादा करने लग जाए अब अबने आपको बताए कि जहां आप अभी एक लिटर श्वास बर रहे थे अ अजितना लंबा हमारा श्वास होता है हमारा लाइफ स्वास पूत नहीं जादा बड़ा हो जाता है यानि कि अथनी ही उमर हमारी बढ़ने लग जाता है अगर आप देखे कि छोटे-छोटे जीब जो हमारे स्विक्पी पर हैं जो चुवाल है या पर एक डोग को लें इनक मतलब क्या हुआ वहां पर इंवेलेशन उसका बहुत ही कम है तो आपने देखा उसका लाइफ साम कितना है सिर्फ 40 तर बतायागा है जो है कि लाइफ और भी ज्यादा यानिकि वह और भी छोटे कम टाइम के लिए कम टाइम के लिए हुजी भी तरहता है क्योंकि वह एक मिनट बढ़ना शुरू होता है वैसे वैसे हमारे लंग्स की कपैस्ति हमारा लाइफ स्पाम भी पढ़ना शुरू हो जाता है यानिकि जो लंग्स को इतना श्वास मिलना चाहिए वह दूरे दूरे हम उसका अगर आप चाहें तो अपनी एक छुटा सा एक्सपरिमेंट अपने साथ कर सकते हैं कि आपका श्वास सही चल रहा है या ठीक नहीं कर रहा है आपका श्वास कितना होना चाहिए तो उसके लिए कि आईदल एक रखा गया मैजर्मेंट कि जब आप श्वास को चेक करेंगे तो अपनी फिंगर को नॉस्टिल के आगे रखेगा आपको को बंद रखेगा और फिर जैसा नॉर्मल आपका श्वास आ रहा है और जा रहा है इसे काउंट कीजिएगा आखे बंद रखना है इन्हें एक जो नॉमल आपको नाहीं श्वास को खीचना है नाहीं श्वास को जो आपका नॉमल व्रीज आप उसको चेक करना है अगर आपका श्वास वान मिनट में 17 तू 18 ताइम्स होता है तो आप एक healthy body के अंदर है यानि कि आपका जो जो श्वास की प्रक्रिया का जो नॉमल एक मैथड होना चाहिए वाप उसमें नॉमल है यानि कि आप जो रहे हैं अगर आपके श्वास वान मिनट में आफ तर एटी यानि 18 से अब जलाजाता है 20 25 45 लोगों का 50 तक भी चला जाता है वान मिनट के तो उतना ही जितना श्वास दिजी के साथ है यानि कि इतने चाहुंस आप ज्यादा करने हैं वान मिनट के अंदर उतना ही आपकी तो आप यह कभी भी जब रेलाक्स मोर में तभी आप इसको करके देखेंगे तो आपको आइडिया हो जाएगा कि अगर 18 है तो आपका जो रही है वह अगर बहुत ज्यादा है तो उतना ही बॉड़ी आपकी अन्हेल्थी है आपको उस अन्हेल्थी से हेल्थी बोड़ी पर ल कच्छुए की उमर है वह 400 साल बताई गई अगर आपना सुना होगा उतना ही माइं तक उसका सर्कूलेशन अच्छा होगा इसके आप अपने आपको हल्का महसूस करते हैं आप रलाक्स मोड में रहते हैं और अपने आपको फिजिकली फिट महसूस करते हैं लेकिन अगर मैं आपको कहूं कि एक इश्वास को कोई भी प्रणायां कर कह रही हूं आपको 5-10 से दस सक्ड़र का कैम लेना है तो आपको एक साथ बैठे प्रक्टिस नहीं होगा फुल डे जब भी आपको याद आजाए आपको अपने बीद पर पॉंशिस्टनेस के साथ म कि देखना है कि अपको इस टाइम को भी देखने की जुरत नहीं आप मौर्निंग में कर सकते हैं इवन कि आप धर के काम करते हैं आप आप उपस में चाहरें आप ठाइविंग करते हैं सिर्फ अपनी भी कोशिश करें आप जितने समय तक अपनी बीद को आप ध्यान देंगे उतना ही उसका एक्सपेंडिशन जबढ़ता जाएगा तो यह स्लो प्रोसेस है आप दूरे तरह जब उसके प्राक्टिस करते जाएंगे आप फाइव तो सेवन डेस में भी देखें कि आपके आपके बोड़ी में कितने सारे चींज ताप कितना एक्टिव अपने आपको आपको फुल डे में ध्यान देना है आप कोशिश करें कि अगर आप शुरू करते हैं तो फिर भी आप सेवन देखेंगे वह आपको ही एक्स्पिजेंस करता है अब बहुत सारे प्राणायां बताएंगे हैं आपको शुरू करते हैं यह एक्ट बताएंगे आपको ही यह आपी यह शुरू करते हैं अपको मैस? हएसे एक सब्सक्राइब जैसे कि मैंने आपको इसमें आपके पास एक सामने पेज है इसमें इंटरॉप्शन कि अश्टान जोगा प्राणा-प्लस-आयाम यानि खाइब करना यानि की स्ट्वेच्छ करना प्राणायाम के लाता यह मैं आपको बता चुके हैं लिए कि कैसे आप अपने प्राण को कंट्रोल करके कितने सारे बिच्श से आप चुद्गारा पास सकते हैं हमारे शरेन में भ इसके उपर अगर हम बात करें तो जो भी हमारा लाइस्टाइल है जैसा हमारा खान पान है जो भी चिज़ करते हैं हमारे शरीर के अंदर जाता है वो हमारे ब्लड के साथ रूटेट करता है और जैसे जैसे अगर हमारा लाका सब्सक्राइब कि अगरा सब्सक्राइब करते हैं तुब्लड के साथ उस नवस सिस्टम के अंदर उस ब्लड के साथ में प्लोड के साथ कि ब्लोक इस भी साथ साथ में रोटेट होती रहती है जिसके कारण शरील मिक्ताइट की बिमारी आ जाती है कि ज्यादा अगर आप नहीं ले तो माइग्रेन होना शुरू हो जाता है अगर बैटने का पोस्चर सही नहीं है आपका तो अपको सर्वाइकल या फिर शूल्डर प उसके लिए हम प्राना याम करते हैं प्राना याम को मैंने बताया कि किस तरह से नोस्टाल से इन प्राइन ओष आव यूस करते हैं लेकिन योग के लिए इन। श्वास को पूमबग का मतलब है श्वास को अंदर रोकना जब आणि कि श्वास को अन्दर करते हैं तो उसे बोला गया है अन्ता infra कुमबग अंतां का मतलब है श्वास को अंदर रोकना, फिर होता है बाहय कुमबक, यानि कि श्वास को खाली करना और बाहर रोकना, बाहय कुमबक बाहय का मतलब है बाहर, कुमबक का मतलब है रोकना, यानि श्वास को बाहर रोकना बाहय कुमबक कहलाता है, इस तरह से हम पूरक, आपने तो था जो आपके चाहाएं तो अगर यांभ एक है परनायाम कर सकते हैं पेहला व्द्गित पराणायाम है उद्गित का मतलब है उद्गित का मतलब है उद्ध मतलब की आवास को बाहर काम मतलब है कि इस सांड को अथाए है उत् हमतलब उठाना है शाउन को भूछाना तो मतलब बोला गेले हैं कि तोने तरह से कर सकते हैं अपने कर सक्त हम प्रहले आप चाहे तो साथ में इसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं पहले स्टेप के अंदर हम और शब्द को जितना की कोशिश करें इसे त्री टाइम्स रपीट कीजेगा और शब्द को लंबा करना है माँ पर उस माँ शब्द पर उस ओमकार को खतम करना है देखें कब हैं लंबा सांस भरें जितना आप इंहेल कर सकते हैं अम् लंबा स्वास अम् वापस देखें का पहले मुझे देखें का उसके पाद आप बुबार पांख को राइंगे तांस पर देखें अम् पिरन एग हैं हम इग आ करण औरहे हैं है में इन ओग हैं है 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 हॉ आ ओग checkingali सब्गने सेफ हैं आप तीसरी स्टेब में आप जहना दीप ब्रेथ पर रहने हैं, इसका हाफ पोशन आपको पोश चाथ में पर यूज़ करना है और हाफ पूर मौ में यूज़ करना है वापस देगी दा सांस करते हैं आपले हमशोन आपको दर्फी स्ट पते हैं आपको श्काशर पूरैब में पर वापको प्वाब मीह करना है आह कर दो कर दो आंगी नगे कर दो आप दो हम राँ पो कर दो दो का दो इंगा कर दो कर दो दो एक तैप से आप इसमे से कुई भी पुतर सकते हैं उसवार्थ ज़ादा से क्यांस के एक आप में आप 5, 7, 11, 5 इंच पुर सकते हैं कि यह नहीं नवारी नवार स्टम को काम करता है आपको पीस फील करता है क्योंकि जब हम मौ का उपचारन करते हैं अब यह क्राणा इसके पाद नहीं है हमारे ब्लॉर्ड सेल के अंदर पूफ रेके सेल्स होते हैं आर्टी से और डब्ली से अगर आपके सब्सक्राइब होता है जब उसके अंदर वाइप्रेशिन होता है जितने भी ब्लॉकेंस हैं वह दिरे दिरे रिमूब होना शुद होता है तो इसलिए अगर प्रणायाम करते हैं या तो उसके लिए कपाल मुद्रा होता है जब भी आप अगर प्रणायाम करें तो आपका जो पोजिशन होना चाहिए उसमें ज्यादा से ज्यादा ज्यादा जमीन के साथ तच होने चाहिए ध्यान रखें फोड़ा खोल कर बैठ सकते हैं अगर जिन प्रोसले करखें पालती नहीं लग रहे हैं अगर आप चेर पर बैठें हैं तो अपनी आपनी फीट को नीचे फ्रोर के साथ जरूर रखें आपका अर्व के साथ कनेक्शन होना जरूरी है तो आपकी पीछे की तरफ रखें इस तरह से जुके हुए प्रणायाम करेंगे तो मैंने आपको पहले ही लाई में बोला था कि दंस का एक्सपेंडेशन करना जरूरी है अगर आप इस पोजिशन में बैठे हैं तो क्या हुआ कि मेरे शोल्डर पे शोल्डर आगे की तरफ में पीछे से लेकिन चेस्ट का कॉंट्रैक्शन हो गया है तो जो मैं इन्हेल करना चाहते हुआ तो क्या होगा कि इसलिए कोशिश करें कि आपका जो पोजिशन है वो इरेक्ट होना चाहिए पाट पॉन स्ट्रेट रखें शोल्डर को पीछे रखेंगा अगला प्राइम इसके हम बात कर करना पड़ता है और हाथ की जो आठों उंगलियां है वो अपने कपाल पर इस तरह से रखेंगे जिसमें आपका कपाल यानि की पूरा आपका जो स्कुल सिस्टेम है वो पूरा लॉप हो जाएगा यहां से बाक बोन स्ट्रेट रखें गल्दन सीधी का मतलब है कि आपके च कि अपनी दांटो को आगे की दांटो को कुट मिलार्टर रखना है अंब चाये तब जीब को फूटर करते वे ऊपर बी तरफ भी रख सकते हैं जो बिगनर्स हैं वो रखें सबर्पने दा दाटों को आपस म्यार्वां स्ट्रेट रखें । नूर्प पीछे लग्यान दे अगर हाथ इस पोदिशन में होगा फिर से चेस्ट पर थोड़ा खिजाव आएगा इसके हाथों को थोड़ा पीछे की तरह जानी कि चेस्ट को एक्सपेंड करके रखेगा तब ही आप सांस भर पाएंगे लंबा श्वास भरना है इसी में एक साथ प्राक्टिस करेंगी पहले आता तीन बार लंबा श्वास तो लंबा श्वास जब आप मूं की अवाज निकाल रहे हैं तो कंपन होना चाहिए आपके मूँ के अंदर आपके तालू में आपके कपाल पर आपके नेके पीछे के हिसे में कंपन होना चाहिए अगर आपको लगता है कि हाथों में पेन हो रहा है हाथ से नहीं कर पा रहे हैं हाथ का यह मूमेंट नहीं हो पा रहा है तो आप हाथ को नीचे रखते वे भी कर सकते हैं लेकिन उसका इफेक्ट इतना नहीं आता जितना आपको आपको बाहर की आवास को बंद करने के बाद पूशिश करना बात मिले वे रहें कंपन यहां से सिर के पीशे की हिस्से की तरफ कानों की तरफ तालू की तरफ मुझ के अंदर की हिस्से में आप कंपन मैसूस कीटेगा एक बार वापिस करेंगे फिर से लंबा श्वास भरते हुए कि हुआ कि कि हातों को नीचे की तरफ ले आईएगा इसे का अगया भ्राम्री प्राणाया इसका भी वही बेनिफिट है जो मैंने आपको बताया कि हमारे जब्टू पीश के लिक्विट को वाई विस्तर ना ना है अगला प्राणायाम है कि कापाल बाटी कापाल बाटी में कापाल कर मतलब आप समझे गया है इस कपाल मतलब हमारा स्कल सिस्टम इसको शाइन करने के लिए भाति का मतलब है चमक देना उपने के उपर के हिस्ते की क्लींसिंग करता है उसका प्रोसेजर कैसा है इसकी हम प्रक्टिस करेंगे बाकबोन वापिस स्ट्रेट रखेगा दोनों नॉस्टल नॉस्टल पर प्रेशर देते विए एक्जेल करते जाना है लगातर आपको एक्जेल करना है मैं सरफ 5 कंट करूंगी सांस भरूंगी इस तरह से आपको एक्जल करते वे साउंड को बाहर निकारना है ध्यान रखेगा जब आप एक स्ट्रोक दे रहे हैं एक स्ट्रोक के बाद जो अगला स्ट्रोक है उसके पीश में हल्का सा गैप हुगा जिसमें आपको सिरफ वन पूर्थ पार्ट ही इन्हेल करना है अगर पर आप खाली कर दें तो नेक्स आप उसको ज्यादा स्ट्रोक नेहीं कर पाएंगे वापिस देखेगा सांस भरना है गैज़ गैप दिया इसमें मैंने नहीं आएगा इन्हेल पिल इसका साउंड नहीं आएगा इन्हेल गैजल आएगस अग्स है एक्से मैशल्मा मैंको अपिशल इए अफ़रा उसका सब्सक्रीकेशजी और बढ़ जाएगा इसलिए इसको बोला गया है कपाल भादि वापस करेगे एक साथ में अब 50 काउंट करूँगी तेकि इस कपाल भाती में अगर आप लोग कर रहे हैं और आपको बता नहीं कि कितनी बार करना चाहिए अगर आप बिगनर्स हैं तो कोशिश करें हर एक सेकिंड में एक ही ब्रीज चुड़े मेरी काउंटिंग से देखें मैं 10 काउंट कि आप और करूंगे तभी खाली कर पाएं ठीक है सांस भरिएगा वान टू ट्री पॉर पाइप सिक्स सब्सक्राइट नाइं चान पर से वापिस कोशिश कीजिएगा 10 सेकिंड में 10 स्ट्रॉक देना है सांस भरें बाक बोन स्टेट रखेगा नेवल को अंदर की तरफ ले चाना एक्जेल वान टू थी पोर फाइफ सेवन एट नाइन चान इस तरह से आप इस कापालभादी की प्राक्टिस कर सकते हैं अगर आप घिवन हैं तो तें-टेंट काउंट्स के साथ में करें एक मिन तक लगातार कर सकते हैं फिर ब्रेक लीजेगा फिर 10-10 काउंट के सा सब्सक्राइब कर सकते हैं अब जैसे जैसे आप प्राक्टिस में आ जाएं आपको लग रहा है कि मैं अब इधन से कर पा रहे हैं तो जो उसका जो होना चाहिए वह वान मिनट में 120 स्ट्रोक देना है यानिकी एक सिकेंड में आपको टूट स्ट्रोक्स देना है है मेरे काउंटिंग को देखेगा और यानिकी 10 सेकिंड में 20 स्ट्रोक तो आप इसकी प्रैक्टिस जब आप उस पहले वाले स्टेस का आपको अब लेवल को क्लियर कर ली उसके बाद आप फिर से वापिस 10 सेकिंड के काउंट से करें यानिके इज देना है फिर से इंहेल करना तेन से के आपको तो पंटी स्ट्रोक देना है ऐसा आप वान मिनट तक लगातार करें वीश में चूटा सार्वेस्ट करें फिर से वान मिनट करें ऐसा आप टी तू-फाइफ टाइम्स कर सकते हैं यह हमारे हैट की क्लीनिंग करता है ज्यान रखें कापाल भाती वह लोग नही करके जो पेशन है तो अगर वह कपाल भाती करेंगे तो हमारी इंटस्टाइन उससे पानी को एब्सोर करना शुरू कर देता है इसलिए लोग इसका पाल भाती को ना करें इससे डाइजेशन इंप्रूब तो होता ही है साथ में जिने भी जिने किसी तरह की पेट से संब्लम कोई भी प्रॉब्लम है जिने ऐसे ज्यादा बनता है जिने कॉंस्टिपेशन है उनको यह चीजर नहीं करनी है पेट से समयने जो भी कोई प्रॉब्लम है उनके लिए आप भी कपाल भाती कर सकते हैं उसके बार अगला प्राड़ा याम है जी सूर्य भेदी चंदर भेदी अब हमने मैंने आपको पहले शुरुवात में बताया कि हमारे पास दो नॉस्टिल है जिसे हम इन्हील एक्जिल करते हैं लेप नॉस्टिल और राइट नॉस्टिल ठीक है इस नॉस्टिल से 36,000 नाडियां चुड़ी हुई है इस नॉस्ट फिमेल होता है लेप्ट वाला हमारा हमारा हम्iegen होता है और राइट हमेल होता है लेफ्ट वाला लेडिस के लिए लगया यांश हम सरीकि करती है कई। जो राइट हिस्सा है वो मेल को खे लिए है और लेफ्ट वाला फीमेल को एकलिक से तो आप देखें कि जो प्रवर्टी है थो है कि तो इधर फ्रवाला हुआ पुल और राइट वाला हुआ हुआ door क्लिर ध्यान से सुनिए को कि आगले जो क्राणायम करने वाले हैं वह इसी नॉस्टिट के द्वारा करेंगे लेफ्ट पाला फिमेल राइट वाला मेल लेफ्ट पाला चंद्र और राइट वाला संद अब दोनों तरह की जो नाडियां है वो कर वर्क कैसे करती है अगर हमारी या तो बहुत जादा चलते हैं और रिलाक्स नहीं हो पाते इनो समीना की प्रॉब्लम है यानि कि बॉडी में हीट जादा है गर्मी जादा होने के कारण क्या होगा माईग्रेंट शुट अब हो जाता है लाइजेशन अच्छा वर्क नहीं करता है या इत की वज़़द से क किसी को स्किन एलर्जी भी होना शुरू जाता है तो अब हम क्या करेंगे कि जब राइट नॉस्टर जादा चल रहा यानि कि जिसके बॉड़ी में हीट ज्यादा है हाई वीपी की प्रॉब्लम है इसी तरह के भी हाई लेवल पर कोई है तो उसके लिए उनके टैंपरेचर को को डाउन करने की जेवरत है कि हीट बॉड़ी में वाड़ा हुआ है तो हमें क्या करना है उस हीट थे कश्थ सब्सक्राइ़ करना है तूसके लिए क्या करेंंगे हमको अपनी लाफकू कई लट रींत कॉलेगम को बढते से शिवरिंग होने लग जाती है वाडी के अंदर तो इसका मतलब है कि उनकी बॉडी में पूलनेस जादा है यानि की कुलिंग जादा है थंड़क बहुत जादा रहती तो उसके प्रॉप्लम हो सकती है उनको जल्दी कफो सकता है तो जो भी अस्प्राइटिक प्रविश्ट जो है थे sapik को अगा यह स्टाइब को एसका मतलब कर रहा है अगर डायों खेस चुछ एँट इंदर अर्श्फ रहा जाए यानि कि हीट जादा है तो हुनको क्या करना है अपने लेफ से जादा घवर करना हैं ताकि जो आपकी बॉड़िके अंदर जो टेंप्रेटर है वो नॉर्मल हो जाए और वह लेवल में आजाए यह पॉइंट आप लोगों कुछ समझ आया आप जीने हाई बीपी की प्रॉब्लम है तो उन्हें कौन सा प्रणायाम करना है उनको लेफ्ट नोस्टल ज्यादा वर्ग करना है ठीक है आप क्या करेंगे ल तो अगर हाथ मेरे चेस्ट पर ज्यादा इक्स्पेंडेशन कर पाएगा कि हमें सारा काम ब्रीधिंग करना है तो अगर हाथ मेरा फोल्ड है तो मेरी अच्छे से वर्क नहीं करेंगे उसका जो फ्लो है वह प्रपर वेस्ट में नहीं होगा इसके हमेशा राइट्ट हैं पर अब राइट नॉस्टिल को बंद करना है चंद्र भेदी में लेफ्ट से इन्हेल और लेफ्ट से एक्षेल लेफ्ट से इन्हेल लेफ्ट से एक्षेल लेफ्ट से इन्हेल लेफ्ट से एक्षेल कुशिश कीजएगा लेफ्ट से इन्हेल लेफ्ट से एक्षेल लेफ्ट से इन्हेल, लेफ्ट से एक्जेल, यह बिग्नर्स के लिए है, जब आप पहली बार अगर चंदरवेदी प्रनायाम कर रहे हैं, तो लेफ्ट नॉस्टिल से इन्हेल, एक्जेल कीजेगा, अगर आप थोड़ा प्रैक्टिस और शुरू करेंगे, अगर आप इसको इ इन्हेल हो रहा है, तो 7 से कि नहीं आपको एक्जेल करना, ठीके, इस रेशो को ध्यान में जुरू रखेगा, चंदरवेदी का दूसरा स्टेप है, जिसमें आप प्रैक्टिस बिग्नर्स है, आगर आप आप आगले लेवल पर जाना चाहते हो, तो भरना आपको लेफ्ट स राइट आउट, लफ्ट इन्ट, राइट आउट, लफ्ट इन्ट, राइट आउट, आप अगर बहुत जादा गर्मी से परिशान है, यह वाला जो प्राणा याम है, इस समर में किया जाता है, जैसा कि मैंने आपसे बात की, कि यह कूलिंग को बढ़ाता है, बोली के तेरे उसको डाउन करता है, अगर आपको लगता है, कभी कि बहुत जादा आपको गर्मी लग रही है, और आपके पास कोई वेवस्था नहीं है, जैसे अभी समर का टाइम से बहुत जादा गर्मी जादा मैसूस हो रहा है, आपको खुश नहीं करना, राइट नॉस बन करके देखें, आपके बोडी का टेंप्रेचर कैसे चेंड हो जाता है, आपको जो स्वेट आपको बोडी में एकदम फ्रू हो गया है, वो एकदम इमिटेटी रूप जाएगा, अगर आप चेंदर भीदी प्राणायाम तर लगातार करेंगा, ठीके, अगला प्राणायाम सॕष्ष घढ़ जाएगा, अगर भीदी पॉडलम सुर्य भीदी यसे की, मैंने आपको बताया, रटवी प्राणायाम करेंगे, तो सुर्य भीदी प्राणायाम का KE ni Lこちら हाईगा जेनको प्रेशर को जो प्रेशर है, वो औड़डी के इतना बाडी के बेघत है, अगर वो प् करें यानि कि लेफ्ट नोस्टेिल को बंड करना है तो अब अगर राइद से इन बड़ा करेंगे हैं और र्कॉशिश करेंगे वापस अभी सबस्टेट रखेगा रिंग फिंगर से लेट नेस्ट को बन करें आखे बन गर्दन सीदी रेंगे तो जो हमारे श्वास नहीं है उसका प्रेशर आएगा तो इंगेल अच्छे से नहीं हो पाएगा तो बैक स्टेट नेक्स स्टेट रखें आप चाहें तो फॉस्ट फिंगर को आप अपन राइट से इन्हेल राइट से एक्षेल राइट से इन्हेल राइट से एक्षेल इसी का दूसरा स्टेप कीजेगा राइट से इन्हेल लेफ्ट से एक्षेल भरना राइट से ही है राइट इन्हेल लेफ्ट एक्षेल राइट इन्हेल left exhale है आपको बताया है कि ratio same रखेगा 5 second में inhale तो 5 second में exhale करना है left right aim counting के साथ 1, 2, 3, 4, 5 exhale 1, 2, 3, 4, 5 inhale 5 second 1, 2, 3, 4, 5 exhale 1, 2, 3, 4, 5 इस तरह से आप धीरे धीरे इस ताइम को बढ़ा सकते हैं 5 second to 7 second अगर आपको लगता और अच्छे से inhalation हो पा रहा है बीद अच्छे से ले पा रहे हैं तो 10 second तक भी आप इसको कर सकते हैं एक बार में कम से कम कोशिश कीजिएगा 10 to 15 ताइम्स जरूर प्रक्टिस करें ठीक है यह था सूरे भेदी और चंद्रविदी प्राणायाम वापिस हाथ की मुद्रा इससे प्राण मुद्रा का आगया है चकर पर बन करना था अगर आप जिस जगर पर जिस क्लाइम में है अगर वहां पर समर का ताइम है गरमी का मोसम है तो आपको हमेशा से ही स्टार्ट करना है अगर आप विन्टर में कर रहे हैं तो हमेशा अपने राइट से स्टार्ट करना है तो नारी शोधन रणायां में क्या होगा लेफ्ट से इन्हेल, लेफ्ट से एक्जेल, फिर लेफ्ट को क्लोज कीजेगा, राइट से इन्हेल, राइट से एक्जेल, अब क्या हुआ कि हमने अपनी लेफ्ट नॉस्टल को भी एक्टिवेट किया और हमने अपनी राइट नॉस्टल को भी एक्टिवेट किया, तो दोनो शोधन प्राणायाम इसका रेशो भी बिगनर्स के लिए है उनसे सेम रखें फाइफ सेकिंड में इन्हेल फाइफ सेकिंड में एक्जेल कर सकते हैं या ब्रीद आगर आपका लंबा हो सकता है तो सेम रेशो वन रेशो वन की रखेगा इसके सेकिंड यानिके एडवांस में व शेकिंड में आपको सू अब करने वगता है जिससे सेकिंड में आपने इंहाल में आपको सुल्ड करना है यानिकी कि फइफ सांडम वाओ टू थ्री फ्री और फाइप आपको होज रणा है 10 सेकिंड के लिए वां ट्यू टू ट्री फूर पाइफ ृप सेट्स ग्राइट 2 स्विआ शयोग यहई लंग्वाइन कुभर्शन में हुए करना है प्रईभ लिए कि सगय करना है अंगरा फशन से पर है कि आपकोई करना है एड्वांस करना है फ़िसे उसमें कुभव लगा असकते हैं सेवन सेकिंद में इन्हेल करने हैं तो 14 सेकिंद आपको अंदर की तरफ बीध पी करके रोकना है छीड़िए और शोधन परनायां लेफ्ट-एंड लेफ्ट-आउट राइट-आउट अगला परनाया है आए थेहं लोगों के लिए जो नाडी शोतन प्रनयायम है जो प्राइयम शोतन बहुत अच्छा नहीं संदू आजए जाता है जिसमें आपको लप्ट से इनहेल करना है राइट से एक ईक नॉस्ट्रा से इंहेल दूसरी नॉस्ट्री से एक इसका राउन क्या है Г next in right आउट राइट इन left आउट करें तो बीच के राउट को आप so नहीं कर सकते कि अवको पूरा रांड करना ही पड़ेगा पूरा सर्कस्सर आपSon स्ट करना ही पड़ेगा अगर आप नाड़ी आनु लोंग लोग प्रणायां कर रहे हैं देखें क्या से करना है से हाथ की पोज़िशन यहीं प्राण मुद्रा आपको लग रहे है तो दोनों फिंगर को इस तरह से भी रख सकते इस तरह से भी रख सकते हाथ के यंग उठे से नॉस्टिल को बंद कीज़ेगा एक साथ शुरू करेंगे लाफ ह left nostril को बढ़ कीज़ेगा right out right से वापस inhale left exhale left in right out right in left out left in right out अपनी ब्रीद को देखना है feel कीज़ेगा left in right out right in left out left in right out feel कीज़ेगा अपनी ब्रीद को right in left out left in right out right in left पर ही खतम करना है left out right in right in right in right in आप नहीं कर पा रहे कि कितनी सेकिन में मुझे इंहेल करना है और कितनी सेकिन में मुझे एक ब्रीद करना है अगर आपको ऐसा लगे तो आप कोई भी अपने पास में एक मंतर लगा कर लग सकते हैं for example कि आपने गाईतरी मंतर लगाया राइतरी मंतर की four lines है चार लाइने हैं वान लाइन में आप इंहेल करें यानि कि ओंकुर भुवस्वा लेफ्ट नौसल को close किया तत्सवितोर वरेनियम राइट से छुड़ा भरवो देवस्यदी महीं राइट से भरा दियो योना प्रचो दया लाइट से छुड़ा आप को जोई भी मंतर लह सकते हैं जिसकी कम से कम चार लाइन हो तो इसका परियास आप इसका अभ्यास है वह किसी मंतर के साथ में भी कर सकते हैं अनु लोंग विलोंग नाड़ी शोदन में इतना ही डिफ्रेंस है कि लॉटने नॉस्ट्रोड ब्रीधिंग है इसके सेम रिजल्ट है आप वई भी इसे कर सकते हैं किसी भी में में आगर आप तो करेंगे इसे अच्छे ही रिजल्ट है प्राणायाम है लिए भलता है कि ये कि टैम्ट्रेशर को करता है लिए आपको बता है वहाध करते हैं तो चीतली प्राणायाम के अंदर हम बजिक आद़ बिशेश्र को डाउन करते हैं तो आप इस अभ्यास क कर सकते हुँ इस शीतली शीतieversारी प्रनायाम के अंदर अपनी जीभ को इस वरवी प्रनायाम में आपको अपने मुह से इनहेल करना हुता है कि आप नहीं करता है कि आप को सब्सक्राइब करता है तो यह तो प्राणायाम मूह उसे इंहेल दे जाते हैं इसका क्या प्रोसेजर आएगा शित्री प्रणायमी आपको अपनी जीप को फोल गोल घुमाना है नली की तरह कि जो बिग्नर है वो कोशिश करें पहले मुझ को ओ की शेप में बनाए और तिहे तरह अपनी जीप को बाहर की तरफ निकालना है कि देखे इस तरह से बन पा रहा है अगर आपको प्रैक्टिस में नहीं है नहीं बन रहा है आप सिर्फ मुझ को ओकी शेप में भी रख सकते हैं अगर नहीं बन रहा है और जिनका बन गया है आपको मुझ से लंबा घहरा सांस अंदर की तरफ भरना है देखेगा इस तरह से आ जब पुरा श्वास आपका गले तक भर जाए तो अपनी जीब को पोल्ड करते हुए तालू से उपर की तरफ लगा लें 10 सेकेंड होल्ड जितनी देर आप सांस रोख सकते हैं यानि कि अंता कुंबक लगा सकते होती देर अंता कुंबक लगाएं दोनों नॉस्टिल से एक्जेल करें पर पारें जी फिर से कीजेगा फिर से बाक बोन स्टेट रखें जीब को फोल्ड करते हुए आगे की तरफ लाएं मुझ से सांस को अंदर खीचेगा इन आपको फील होगा जब आप फोल करते हुए जब सांस को अंदर खीचेगे ना तो इजए गले के ऊपर आपको फिल होगा कि आपके श्वास आइजिक्ट आपके गले को टैच कर रही है जितना लंबा श्वास बर सकते गले तक श्वास आदे दूजेगे अब श्वास को अंदर रोकिएगा पाइफ सेवन सेगें टेन सेकेंड इतना रोक पा रहे हैं टी फो फाइफ सेच सेवन एट नाइन चान जीप को सीधा करें और नाट से सांस को बाहर खाली करतें ये प् अपनी दांथ हैं आगे वाले वाले इन को विलाना पड़ता है और अपनी टंग को फोल्ड करणा है जब आप करेंगे तो आपके के डो जूदों साइट की तरफ से आपके दांथ कर अगर आप देख वारन आप शीत का रहा तो आपको शित्यार की अवास करते हुए ही आप रहेगा दात निले हुए रहेंगे दोनों साइड में आपको अपनी तरफ रहें और मुह से सांस अंदर की तरफ खीच नहीं लगेगा अपको अंदर नहीं रोखना है डारेक्ट अपनी नॉस्टिल से सांस को बाहर खाली कर देना एक बर पॉपिस करेंगे सभी जीब को फोल्ड कीज़ेगा बाकपों स्टेट टंग को फोल्ड करें दातों को मिलाईएगा मुह से आवास के साथ अब श्वास आपके बाटों से जानी चाहिए तो कि आगे की दातों को आपने मिला दिया है वहां से सांस को अंदर चंते वे खीछना है क्योंकि जीब को भी हमने एक चंणी के काम दिया है तो उससे सांस खीछने की कुशिश करें सांस भरें अब टो को बंध रखें और दीरे दीरे नाश्चील से सांस को बाहर ठाली कर को अब अब ऑप आप होत धाते हैं कि यह जच्णी में सांस को बाहर ठाली कर दिया खीचेगा दीरे दीरे जितना आप आराम से सांस को भाट छोड़ सकते हैं उतना कोशिश की लिए फिर वापिस कीजिएगा फिर से नंबर श्वास खटते हुए इन नाच से सांस छोड़ते हुए पर फिर से लंबा श्वास को वापिस दीप को फोल्ड करते हैं और लंबा श्वास की चाहिए आपके जम्ले की को मसल है यह भी किष्णी चाहिए कि यहां तक चैस तक की चाफ होगा अगले तक की चाफ होना चाहिए भरे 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 श्राथ को और लंबा गरे मुझ को बंद रखते वे जीट को सीधा रखते वे नाकि श्राथ को खाली करते ते इसके बाद आप कोशिश करें की कहम्त सब्सक्राइब करें इस अब आपको अंदर की तरफ है कि उपर से नीचे की द आप तक यह था शीति और शीत कारी प्रणायम के लिए बहुत अच्छा जाद की प्रणायम प्रणायम के लिए प्रणायम बहुत अच्छा आप यह नहीं है यह को करना भी चाहिए तो हमारे जतने भी जो भी हमारे घ्लेंट के शाथ में जुड़ा हूँ रहता है अगर थारे अगर अपका शुक्त नहीं कर रहा है तो हमारे हाट के पस है वह भी कुछा थाइमस ग्लेंट अच्छे वो अच्छे से व्यावर नहीं करेंगी तो अपने आप सारी बॉड़ी का जो सिस्टम बदल जाता है तो कोशिश करें कि आप को हर अपर प्रणायाम कर सकते हैं अगर यह ठारेर के सोचै कि वह ठारेर वक्तवाले हिसे कर सकते हैं कुझे नहीं करना ऐसा नहीं है आपको द्ध अपने तो तरह आको आपको कासी आना शुरूर हो जाए को कर रहे हो अपने श्वास नली को ओप देते हुए आप इनहें करते हो तो वह सकता है अब को फास्य यांगे तो आप आप इसको कैसे करना है अपने करते वे आवाज के साथ मैं सांस को अंदर पीजना है इसके लेवल को आगे करना चाहते हैं वहीं सिर्फ खुम्बक लगाएंगे सिर्फ आपको नाक से सांस भरना है लेकिन गले पर दबाब डाल ज़िए आवाज निकालते वापिस देखेगा सांस भड़ते वे इसकी थोड़ी प्रैक्टिस की आपको जरूरत होगी जो अभी बिल्कुल बेगनर है उनसे अगर नहीं हो रहा है तो बार-बार आप रैक्टिस करेंगे तो आप अपने श्वास्तरी को सब्सुचित करते भी करेंगे तो इस तरह की आवाज असानी से आपको सुनाइब अगला प्राणायाम है भस्तरी का प्राणायाम हमारे नाडियों की शुद्धी करता है यह पूरा कपाल से कनेक्टेट होता है जब हम इन्हेल एक्जेल करते है नाड़ी शुद्धी भस्तरी का प्राणायाम में सरफ इन्हेल और एक्जेल किया जाता है इसमें अगर हम कपालभाती के लोग कई बर कंफ्यूज हो जाते हैं कि भस्तरीका में और कपालभाती में क्या डिफ्रेंस है अगर आप सरफ सांस छोड़ने की आवाज निकाल रहे बभातु को सब्साइब सरफ कर ना इनन चलाए के पिस तरह पर ना चाहिए इसे कई तरीकों से किया जाता है वैसे को क्लेकर हाँ करने हैं वहीं बतारे हुए इसमें आपको सरफ इनThen DM करना आउस ब्रीड और डेल गर गभी दा गर ढॉट देराओ डेल की भी साउंड है वर एकजेल लुट बीद इन डीद आवट अब इसके लेवल को वढ़ाज सकते हैं इसके लेवलि में छुड़ा और स्पीर के साथ पर करना पड़ता है कि तीसरे लेवल में इसका स्पीर को और बढ़ाना पड़ता है कि और पास के साथ में आवाज के साथ में ही सांस भरियेगा चुरियेगा कि इस तरह से यह बस्टर का प्रानायां किया जाता है जो कि सरफ स्कोशिश करें विंटर में करें अगर समर में कर रहे हैं इनका बीपी जाउन है वह समर में कर सकते हैं लेकिन इसको दीरे दीर हैं अगला प्राणायाम प्लावनी और मूर्शा प्राणायाम है यह दोनों प्राणायाम योग्यों के लिए हैं जो आपको तिखा देए यह दोनों आपको आपको अनुए जो यह पहीजिए यह आपको जाए वाई जो जाए वोगी जाए शानाया ने कर लाए है यह दोने कर रहा है तो जैक नदी जेगा बीज कि इन सब के बारे पर हम कच्छा कर चुके हैं यह मैंने आपको सारे प्रणायाम बताएं है इसमें उद्वी प्रणायाम कपाल भाती सुरे भेदी चंद्रभेदी नाड़ी शोधन अनुलों विलों शीर्टी शीतार युज्जाई मुस्तिका भ्रामरी मुच्छा और प्लाव दपर के साथ में इस प्रणायाम का भेषास कर सकते हैं पूशिश करें ऑची देख रेक में कीजिएगा इन प्लावनी प्लावनी के अंदर आपको कि आड़ नहीं होता है जिसमें श्वास घरा जाए जब उसक भूराय मेशा तो इस पुर पति मसल को हमारा याम कि अगर को अगर आप पानी में करतें तो आप आप आपशी आपटी बॉडिए है वह पानी के अदर फ्लोट करने लग करते हैं यह अभ्यासियुक्त लिए जो योग के अदर लोग कर्थ declare दो मिलशा प्रणायम्र उसी तरह का है कि आपको अपने श्रFF सुन मही रहा थे एक मूर्शा प्रणायाम भी है मूर्शा प्रणायाम के अंदर आपके श्वास को अंदर इतना रोखना पड़ता है कि जब तक आपको मूर्च वह सिरफ हट-बि dipping कर सकते हैं झाल झाल जिस प्रकार से कुछ प्रानयाम का अभ्यास भी करके देखा 13 जो मुख्य प्रानयाम करते हैं और मैं भी इसको करता हूँ कई लोग जो स्रुमिंग करते हैं देखते हूंगे कि वह एक पानी के अंदर ही लेटे-लेटे अपना पधमासन लगा लेते हैं और पीट को उपर उठा के श्वास भर आपके इसको कर سकते है और घंटों आप इस तरही के से पानी पे बिना किसी प्रियाकुत किये, लेटे रह सकते है, बहुत रिलाक्सिंग भी होता है, और बहुत अच्छा एक्स्पांशन पर मिलता है बाद की, वैसे जो हमारे शास्त्र कहते हैं, शास्त्र कहते हैं कि व्यक्ति अगर एक इस्थान पर बैठ करके सिरफ कुछ मिनट कुछ समय क करता है, तो उसके एक सेशन जो एक बार बैठ के वो प्रनायाम करता है, उसका लाब सौ यग्य के बराबर होता है, बिल्कुल अक्षर सा ये बात लिखी गई है, वेदों में आप देखेंगे, सिर्फ बैठ कर प्रनायाम करने का पूरा का पूरा लाब उतना है, जितना कि सबी प्रकार के साधनों को चुटा करके और सिर्फ पंडित के साथ बैठ के और शास्त्रों को विधी से आप अवन करते हैं, ये बिल्कुल सौ यग्य के बराबर हो प्रनायाम के मिलता है, तो आप समसे कि कि कितना ज्यादा उसका अफेक्ट होता है, जिस वातावरण में ब करते हैं, इसे कई इंस्ट्रूमेंट्स आज साइंस ने निकाल दी हैं, जो साउंड्स को घंटों बाद भी वहाँ पर मैसूस करते हैं, उसके एनर्जी के कारण से कोई तरह का नेगटिव एफेक्ट, कोई तरह का इवल स्वाट, कोई तरह के बुरे विचाथ, उस जगह को अफेक्ट नहीं कर पाते हैं, उसके अलवा भी कुछ एडवांटेजिस नहीं, प्राणायाम की जो हमने इस स्लाइड में आपको शेव की है, इसमें आपको जैसे जिम में मशीने चाहिए, कोई एक्ट्मेंट्स आईए, कुछ भी नहीं चाहिए, आप है, एक साप हवादार खुली जगा है, एक बैठने के लिए आसन है, तो बढ़िया नहीं है, तो भी बढ़िया, आराम से आप बैठेंगे और कहीं भी कर लेगे, हम लोग सजेस्ट करेंगे, कोशिस करें, एर कंडिशन महावल में ना बैठें, ऐसी जगा ना बैठें, जहां आपने इंवर्टर लगाया हो, कोई तरह की बैठरी लगाई हो, जिससे ऐसीड का कुछ दुआ निकलता हो, तो वो फेपरो को अच्छा अफेक्ट नहीं करता है, बुरा अफेक्ट लगता है, इसलिए जहां तक प्रियास करें, पुली हवादार जगा करके चलता हो, बालकनी हो, या कमरे में कर पेशन्ट भी होते हैं, कोई प्रोनेक्स डिजीज होती है, कोई अप्रेटेट होते हैं, वो लोग भी कर पाते हैं, सिर्फ एक गाईडेंस की ज़रूर होती है, जैसे आप एक मेडिकल साइंस को आप लीजिए, अगर आपको लगता है कि किसी दॉक्तर को दिखाना है, तो आप उटके ऐसे ही करें, कोई सिवाग चिकिसाला या कोई दॉक्तर कर रहा है तो आप महां नहीं चले जाते हैं, ठीक वैसे ही अपने इस टेंडेंसी को भी बदलें, यह नहीं हो कि आप सोचे कि कैसे नहीं कर लेंगे, हम टीवी से कर लेंगे, इंटरनेट से कर लेंगे, लेकिन जब आप सही से कोई चीज सीखें तो अंडर सुपर विजन सीखें, आप में देखा एक लब में कोई धन्योर विद्या सीखनी थी, अगर इसको गुरु नहीं मिला तो उसने गुरु एक मूर्ति को बना करके और मूर्ति के सामने भी उसने वो विद्या सीखी, तो जब सीखें, बिगिनर लिवल पे तो उसको एक अंडर सुपर विजन करें, वहीं भी एक सही आपको योग पीचर मिलें, उसके साथ आप उसको समझ करके करें, कोई डाउट्स हो तो उसको भी आप क्लियर करके करें, दूसरा प्रानायम सभी एज ग्रुप के लिए फाइद करें, कोशिश करें कि आप बच्चों के साथ पहते हैं, कुछन उनको, जब मेरा बच्चा दो साथ का था, तब से वह करनायम जब हमको देखता हैं, तो उसको मज़ा आता था, वह अपने आपी ऐसे ब्रीद करके दिखाता हैं, हम लोग बड़े खुश होते थी, हस्ते थी, उसके बाद दीरे-दीरे हैबिट में आगया, और हैबिट डवलप कोने के बाद में रेगुलर करने लगए, तो इसी तरीके से आप बच्चों में ये हैबिट की तरह डवलप कर सकते हैं, इसको आप एक्सपर्ट सुपर्विजिज में करें, जब सीख रहे हों, और आसान ह आपको जैसे हमने प्राणयां के कई फाइदे बताएं, और आप सोचें कि मैंने आज किया था और कल भी किया था और अब तो कोई साइदा नहीं हुआ, तो इसमें रेगुलर एक चाहिए, क्योंकि जो भी नेचुरल पर होता है, उसका कोई शौटकट नहीं होता है, आप सो सब्सक्राइब करेंगे, डिटर्मिनेशन होगा आपका, तभी आपको उसका रिजल्ट आएगा, तो इसलिए आपको इसमें मैंने लिठा कि एक्सपर्ट सुपर्विजन में आप करें, और एक ही समय पे निदारी समय पे इसका कोई ऐसा नहीं है, कि आप तो सुबह आप तो सुबह उसके बाद में आपको कोई प्रब्लम नहीं है, आपको आप से आपको आपको सकते हैं, जैसा कि प्रानयामा एक ऐसी तक्निक है, जो हम लोग तो वैसे सीख रहे हैं, लेकिन नेचर ने सभी के अंदर इसको बाई डिफोल्ट इसको फिक्स किया है, आपने आप देखाओगा गर्मियों में पुते जो होते हैं, जो पाल तु कुते हैं याँ और भी इव हैं, आप देखिए वो मुख को इस तरगे सी खोल के जीप को बाहर निकालते हैं, तो इस अकाइन अिप्ड़ यामा ध्याद रथे अटिए बिश्चर इन तेर बहुत ज्याद बिदेगेसे जो ब्रीध है धूनारों रोगते हैं उसके हैं होसे जो सब्सक्रमे शोनेस को दिन्च हो प्रतर कि कम्यारी न करें एक तो अगर धिशनले किसमी में अगर च्वाद पंद्रा साल उसके उमर होती है। वो ही घोड़ा है चौबिस से चब्श साल अगर घीता है तो उसकी श्वास आप देखे कितनी होती है। तो उसकी भी आई जैसे कच्वा 200 साल तक भी पाता है, साफ है, वो भी 1500-200 साल तक उसकी लाइफ हो सकती है, तो वैसे ही मनश्य भी अपनी लाइफ को उसी तरीके से कंट्रोल कर सकता है, तो इसी मनि हम आपने का उसमेरे का इसमेर है, आपने हैं तो आपनिया है, आपने का है यूमन है, आपने के लिएफ दर पास, इसमेरे वहां आपने का जो है लाइफ इसपांग उनकी ब्रीथ के ऊपर निलबर करता है और कई तरह के सिंट्रम्स जो ब्लड प्रेशर है है जो हमारे साथ है जो हमारे सालों से योगा प्रेक्स में है जुड़े में हैं इनमें से कुछ आज शायद हमारे वरक्शॉप में भी है तो आप देख सकते हैं उनकी ये रियर पिक्टर से कोई इंटरनेट डावलेट पिक्टर नहीं है डावलोडेट पिक्टर से नहीं है एक सवा आठ बजे भी होता है, एक शाम को सवा पांच भी होता है, तो उन सभी batches की information हम लोग ने इसमें आपको slide में दी है, इस slide हम आपको ग्रूप में भी share करेंगे, तो वहाँ भी आपको और जानकारी इसकी मिल जाएगी, जो हमारे program है, उनके हम लोग ने एक monthly nominal charges रखें ह जो slide में दिखाया रखे हैं, अगर आप में से कोई हैं जो नहीं भी जुड़े हों हमारे साथ, तो इसमें से कोई भी package अपनी सुविदा के अनुसाइस का family packages भी हैं, long term packages भी हैं, आप एक short term का monthly package से शुरू करके अपने उपर उसका affect देख करते हैं, कैसे ये practice चालू होती है किस तरीके से इसका benefit होता है, वो सब देख सकते हैं, और उसके बाद फिर आप continue जुड़े रह सकते हैं, यह जो हमने प्रोग्राम किया इस तरीके कि और भी कभी workshop हमने देश-विदेश में किये हैं, उनसे संबंदित videos वगरा आप हमारे YouTube पर देख सकते हैं, जिसमें हमारे YouTube पर ये तीन चैनल हैं, जो एक आप सर्च करेंगे, डॉक्तर रवी कान तरंकावत नाम से मिलेगा, एक रचना राकावत के नाम से मिलेगा, एक हमारा पुत्र है, JKPresenters ये उसका चैनल है, इसमें वो motivational stories शेर करता है, वो अभी 14 साल का है, और आप देखें कि वो किस प्रकार स इसमें second stories पुद बोल करके और वीडियो की अतर चैनल में डार दखी हैं, तो आप वो भी देखें, दूसरा हमारे पास certified yoga fitness instructor के courses भी होते हैं, जिसके अंदर हम, अगर आपके घर में कोई बच्चा है, या कोई योगा है, जो योगा में अपना career बनाना चाता है, या आप कु आप कर सकते हैं, जानतार ही ले सकते हैं, तो यह सबी activities भी हम लोग करते हैं, अरोगयमंदिर के अंदर, अगर उससे एलेक्टिटिट भी आपकी कोई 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 हो, तो आप आरोगयमंदिर एडजीमे.com या इन मोगाल नंबर्स पर आप उजे कॉल कर सकते हैं, जानतार अलग जो steps हैं, उसमें first रेकी, second रेकी, master level है, grand master level है, regular, यह भी हम लोग कराते हैं, एक switch word workshop भी हमारा famous workshop है, इसके बारे में तो इस तरीके के कई programs हैं, जो हम लोग online भी देते रहते हैं, और time time हम लोग इसको अलग लग तरीके से कराते भी रहते हैं, तो यह एक general जानतार ही मैंने आपको इसके बारे में दी है, अब basic कुछ stretches हम आपको बता देते हैं, पासाथ stretches हैं जो रचना जी आपको practically demonstrate लिए कर क चाहें तो आपको के साथ कर भी सकते हैं, और उसके बादा में question answer का round लेंगे, मैं सुछता हूं आज चाहिज हम आपने समय से थोड़ा सा 10-1 minute हो जाएंगे, और अलग 10-1 minute आपको तो थोड़ा सा extra चाहिएगा, there's always more to tell you guys, the time हमेसा इन चीजों में short ही पड़ता है, but if somebody is having some prior appointment or something, they can leave the meeting, we will share the recording of the session, so later on they can again watch the program and they can know the information even later, so आप देखें इसमें वामसप्स क्या होती है, उत्वरी बाद वामसप्स आपको रिचना जी बताएंगे, और आप चाहे तो उनको कर सकते हैं, वैसे तो कई तरह की जो हमारे regular session में जोग जुटते हैं, उसमें रोज नहीं 2-3- पूरे साल आपको नहीं से नहीं वामसप्स मिलती ही है, लेकिन ये बेसिक वामसप्स होती है, जब आप प्रानायाम करने बैठें, तो जैसे आपको बता है कि योग में चौथा पार्ट आप प्रानायामा, तो वैसे ही आसल या किसी भी तरह का मूमेंट बाडी को देने से से पहले आप एकदम से कहीं बैठें और एकदम से आपने प्रानायाम शुरू कर दिया, तो वह भी ठीक नहीं है, बोडी को एक रिदम में आना चाहिए, बोडी को पता चलना चाहिए कि आप नेरे साथ कुछ होने वाला है या ये किसी तरह का कोई रूटीन फॉलो करने वा सिर्फ, तो जब आपकी श्वास उसके साथ जुड़ेगी, तभी उसका पुरा अर्थ है, तभी वो प्रानायाम है, तभी वो प्रान शुक्ति है, प्रान उर्जा है, एक सिंपल सी मेडिटेशन टेखनिक होती है, मैं एक बोनस के तौर पे आपको जाते-जाते हैं, वो दो सिर्फ, प्रान शुक्ति है, अपको पूर्ली फिजिकल बद एक एक यूर मेंटन लेवल, एक कोई एक इमोशनल लेवल, आपको कोई विश है, हर चीज आप उससे कांट्रोर कर सकते हैं, जसे सथा आपको बाद्टर के पश जाने के अंदर के आदा गंटा चाहिए, वास ए कि आपके लिए आपको करना पड़ेगा अपने को तो लेटर लेटर ही सब्सक्राइब गुमाते हैं लेकिन अगर आप खुद के लिए कर लेंगे तो आपके लिए पिसी को कुछ और शुटर में नहीं करना पड़ेगा कोविट टाइम के रिसर्च अब पब्लिश हो रहे हैं और यह बहुत खुलकों के सामने आया है कि जो लोग भी कंटीन्यू योगा की प्रैक्टिस में थे जो लोग ठानायमा रेगुलर करते थे उनको बहुत ज़्यादा हद तक तो बिलकुल भी हुए नहीं कोविट किसे हु कोविट ज़न लोगों को यूगा करते थे तो उनकी बॉडि में बिल्कुल टी कुछ सिंटम हमारे कई लोग इसे थे जो नोने बौला कि हमारे रिपोर्ट पॉजिव है और वो इंतरे सेशं जो रूबी के साथ है और रेगुलर कर दें कि हमारे को इमुनिटी से आसे ते र तो यही समय है कि आप अपने आपको बॉड़ी को ऐसा शील्ड बना ले कि कोई बीमारी आने वाले समय पे आपको लगे ने तो उसी के लिए आपको मैं वो टेक्निक बता हूँगा उससे पहले आप ये मूमेंट्स देख लें कुछ इन मूमेंट्स को आप चाहें तो साथ में कर सकते हैं तो लोग साथ करना चाहते हैं वो इसी में साथ में कर सकते हैं कि प्रानायम का सेशन आपने किया तो प्रानायम के साथ हम लोग चाहेंगे कि आप लोड़ी सी वामसब सीख लें तो उनको भी आप करते रहें अज़ें कि अज़ें कि अज़ें को चाहिए ना चिन को उपर की तरफ ले जाना है इंहें कर दिएक्जरें ना चिन को चाहिए कर सकते हैं तो इस्ते हम गरेंको चाहिए कि लोगा चाहिए ने रहें इकिन आपको जड़ो मुघमें यह गर्लेंग आप को मुट्पी गर्सप्रेट इह आप, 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 कर दो दो अ कर दो कर दो मत अ कर दो बेडरोन कर दो कर दो कर दो 1 veces सबतार आरड़ कर दो अaks चाल 그 दो Dieses आर आरह शाया कर दो इंक다면 कर दो प्युटना होला। पंप्युटना हुषिर हुट खनचूना खरता हुट सुल antén टृटना हुट उस्में टुटना खरता हुटना ट। चार नार्जा टार्ट लो वा सुन जो बने कि भीजया नार्ट लीज़ जार्ट थाहिए, लीज़े जीज़े घर्ट जीज़े जार्ट प्लब्जाओराब? ये लुवर्झ, ये लुवर्ट, विद वोगों चोजए जे लुवर्टॹ? ये लुवर्ट। जर्गे हमको कोई की सुख्षम याया हम जाओ बहुता प्राने बच्छी आपकर देने हैं, तो हम वीशा हम उपकर से नीशे की तरह के जाना में कोशिश करें, और एक मसल को पार एक लोम को बूंप करें, जिसे अभी मैंने नेका को मुग पर वाया, पिसके बाद अप्शोर मुग एक टीछ बख बख बग्टेश, लेफ से लिए नेका की आपकर वीशे करें बख से चंपिजिम मरें और कि Gal ऐसे च्छे कीम औरगों से और एइल नो किए था से ये सिए से फ़्वा है एक इमेड़ा खवेजिए निवाद चेंज प्रीए प्राव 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 और stretch करने के लिए, right hand को उपर की तरब stretch नीचेगा, left hand को राइट को राइट करने के लिए, right hand को राइट करने के लिए, और राइट के इंचेगा, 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 का ले पनमा इंपाइस सИक थे समस्कार फिर इंपाइस, औरोमकाईस का बारंजिए कि फारेंग्ती के प्रत अर्शब आरेंग्ट फ़ी ञां चेश्ट टो हो एकिछे सरा से एकुटषे सरा क्योंूश हो एकॉ record alsoional. को ल kalkude. गजा के ले खिले कले सेए सरा को कैस्ट हम जया एकुटधिवा, बेखले के दिछबाद장 हो गज़ूश होट। नहाद एका है लो बेला बना बनी पय हो एक नहींड हुँ इने एक एक एकली एक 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 सब्सरी पुरिव करुछ प्याद। एक जिल्दा आपी मुवन कि сам जा जा देया जा झार नग्टे जा झाल एक जयगा कर एक जिल्दा झाल अखिल आप ऑदे हैं भाग इन हया फुल ल म्हुत होग। इन हीड डेल आप्ट तीक हैं अम्हार नसी कारफर होग। कार इन हीद बिर द्याओं एक नसी कारफित हैं पूल विस्ट करते हैं Allah सामि यह यह बाट आप ते सबाइ होग। किस दो को खुच्छ कंपी शुचा पुच मएगा रिंट करने और में अधिवेड में लग जिए नगेखा कैया चैनल को धुच्छने खुच्छ पुच्छ प्रथों केुच्छ बाड करने से शिथुच्छ ती तो भाग, तुच्छ प्रथों के अदर किसे अधिर ना ध्या एको लाडी अरुई. चलत कुछाक बाइक ऐसे जाए, रिखेल करें तो कर्णों इन एक पुरा एक्षेल करें। झाल्पों Karma कि उे है कि और तर eight स्थपिकर णिर जो अंगो प्रिक्षार झेल वो प्रुट से वो बूसे सांसुर सकते हैं, पुरा पेका अगरा केंजी दौए लो तबूसे बूसे, पुरा पेका रहा हुँआ है. नभा एंदेवा है, सांसुरा बगा काली हुआ लो जबीग लो जो बबडेगा, 5, 4 3 2 1, कर दो जूरिए बढ मिन का सबरेन। भिटित और में परेखी उत्ता है मलोग दाप्ट युँ परेखया, हनंग फिKit विर लौट टो ओण्या परेखी दोश्या खोट 왜ine ल Зीत अपने आपने को ईसके ऊपर उसके नहीं कर दोटर करना के इसमें आप इस समस्क्रीर को बिर्ञान के आपोट्पय है इसने आपने को पाने को तुम से समस्षोड सकते हैं लाप औह टोट लिए है एक्से कौर्ट 2.. 9.. 10.. 14.. 15.. 16.. 16.. 16.. 17.. कर दो कर दो प्याद औरा ही जड़र से अंतरक पर कर दो primarily टो ग्यादब टेड कर देड कर देड कर देड कर दो ईंए लिफादि कोर, एक एक बनी अग तोस्फोट्र पॉच्ट अपयो और से लिफ हम इसे इव शलुप ağग आफ़ी से जा, यहार दाओ्त, एक सेज़ाना। आफ़ी मत्रश्बी अच्को फेर्शच सेंगे, कि आफ़ी सिर्शक खरना, यह रजी जो हुँ निहीं है, प्रोब रखेज हैं। म wastewater इना वो साप्सेट ही नु आने संफी लिपग, वे नुटा रख record अच सिमता ए्यberg सॉ रहो र Moz आल पर कि परें परें तरियार फिजसार。 अपAR कि आ प्रिजयां ह७ुम् आर पर डारी, झाल विर्पभ. मारा गुकन मारा का वो क् участओ एंख एंएड़क्स विब्हाद एंख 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 पात थो शिक एंख स लो बंख सिंग एंख दोूमिझ है एंख sic एंख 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 समीगें इग्षे, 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 इग्ष मेतुन esse, ुबब दॽर आफट defectलि में हमे द淌से लिश्ति, इपके देओश्तियों कि को सक्कृष्ट हमें, जालने के लिऴ, सुनों के लिए Чांट, बछब एग्ष अपना तरके दक उनateur, प्वर करो अज खंसरे लुज को अथुर ज सरे लोगेच्र जाए 여러분, और हम्या को फजवता बुछ स्थांतों, क्ष़र्थीन है U depends सः द preparation, तरह केंगें एक हेज़ी हैं ओपिश्राइट सब्सक्राइब प्रीज़ कोई बाएख कीज़ परता है उपर से थाइरेड भी हो गया है अभी तो समझ में नहीं आ रहा है क्या कोरूँ बहुत कुछ करके ट्राय करें हूं सर लेकिन वेट बढ़ी रहा है अच्छा आपका अवाज आ रही है पेरी आवाज सरी क्या रही है आवाज ब्रेक हो रही है रचना जी इस मोडर सा रेकर गडिम्टोंग की जि pessoa गेघ कर दो क्र दियुदी जएable इस क्रदोर पेडिलेंगे इस घडशेम gir 120 वी यह अन्योंट कीचेगा यह यह जी आपने पाने प्रेटिस करें तो आपको अज्छा रहेगा थारिण्या इनको एपक्टिस अपरेगा जो सब्सक्रिक्षित करेंगा तो आपको आपको आएगा इसके इलाबा आसन में भी बहुत सारे ऐसे आसने जो एक्रिवेट करते हैं जैसे कि हलासन है प्रिज भूस है इस तरह के आपको अप्रियास कर सकते हैं इसमें थोड़ा साथ में बैठे हैं इसी कुछ नो जिन में से आप दखेंगे तो आपको उनसे बाद में इंटूदिस दबाऊंगा और आपको उनसे उपिनियन लेजिएगा एक पिक्चर हमने आज शेयर के इसमों की भी पिक्चर है और उनका वेट कुछी 115 या 120 किलो के मिठाई की जो कमपी है उसके माले की आप सोच सकते हैं बनाते हैं और उसके साथ यह ना वजन कैसे कर दो किया तो यह होता है कि अपको सब्सक्राइब आपको सब्सक्राइब जुड़ जाए लागना और और अशुनाए जिसे पॉनिंग में मेरा की साथ बचे जो आपको कि कोई भी सेशन में आए जितना भी आप से देरें वो करें क्योंकि कई स्ट्रेंट्स हैं जिनका थायरोड ने बना किया कि आपको दवाई की जरूरत नहीं है वैसे बोलते हैं कि थायरोड की दवाई आपको जीवन बन लेनी होती है लेकिन इतना शूर के सिप्तम आपको कि तीम से चार मही देरें, पांच महीने की प्रैक्पिस के बाद आपका जोटकर कपित आपकी थायरो दवाई की को बन करेंगा क्यों कि तीन-चार देस्स कराने के अबना ऑन कि भी प्रोपर तरीकित चाहना भी सिर्व कार्भोहेडर धाते है कि वो शरी पुला देती है, प करेंगे कि इस तरह इसे यह खाना खाया ठोरे थिन का फूरे दिंक अब भाने का फ्कानु पाहाँगे वेपर जग्ति जैसे एक महिना दो महिना में चार फॉठा छार पाशच किरों जाएगा तो मेरा सजेशन होने से अपना सब्सक्राइब करें जितने दिन के लिए हो सके आप कम से कब पहले एक वही ने का वारा चोटा सा पैकेज आप वन मन्त का प्तान ले उसमें आपको सब सैटिस्फेक्शन लगे फिर उसके बाद आप कंटीनू करें और यह लंगा था होता है चार-चे वही ना पूरा टाइब देगे तो आप अपने आपी बहुत हेल्थी स्टेट में आ जाएंगे जी सर मैं वह आपका जो वीडियो है अब भी पूरा नहीं देख पाई थी बारिश की वज़े से बहुत अटक रहा था तो आप भेज देंगे के रेकॉर्डि आप ग्रूप में शेयर करेंगे तो वहाँ पर आप उसको वापिस से सुच सकते हैं तो इस तरह कि वह आपको पूछना था कि माम भी आपने कांस्टिपेशन के लिए बोला था कि जिनकों कांस्टिपेशन है वो कपाल बाती नहीं कर सकते और कोई प्रॉब्लम हों पेट मे पर कर सकते हैं जो है क्पाल बढ कि थादबे को श्वाखिस अगनी सचोम तो रलत बात गारे शौंच्पेशन को उस्तर जिए श्वार है क्पानि क्षे गाक और जो आपक को मुविंट wreck प्रॉब्लम और यह कर सकते हैं कि इसमें को मैं में को यह पूछना था कि यह जो कपाल बात यह मैं यह कर सकते काप तो पंद्र कुछाए आट यह कर दो तो इसकthen के कापाल बाति कर दो वो हमेश्या कर ना जा है तो थे विश्ट्य पर aunि खाना कर थे क Việt i पुरत अघ्यства जगी बात लेगे लिए चली अच्छी अच्छी बाध कि इस नोड़ेदी ऐन दे लृए duplic तुनिल जी अपने आपको अन्यूट कीजिए और आपके इस प्रोग्राम का जुनना चाहते हैं आपसे आपको परेसे जुड़े हैं कि फिसले दिनती सालों से और खास करके इनों अपने बोड़िवेट से रिलेटेट आपके साथ कीजिए आपके साथ शेयर के देदिया है इस कुल्स नग्वाज है आए है अब हो अब वाज नहीं अब आरी है आप आरी है अब आरी आ अबढ़िया में आरी है आ है अधिक सबस्थे बात हैं सुख सब्क्रदीजएगा अधियर गुंध चाहित चाहित है है अपर पर सवाल हो तो प्यार सबस्टाइब। अब माइक पोन किजी अबूट किजीगां। प्याग अबूट किजीगां। एक सिर्ण गार। आप अबाई आवाच। कि आप कुछ पूछना चाह रहे हैं या मैं बता हूं आप बता हूं कि मैं आज से डेट साल पेले एक डॉक्टर के पास गया था डॉक्टर दिनेश गर्ग मेरा वजन था 105 किलो अजाने ने क्या करद यहां मिधाई की दुकाने मेरी बोले सब आप ही खाते हुँ मैंने का खाता भी और खिलाता है तो उन्होंने कुछ टेस्टिंगे लिखी मैंने सारी टेस्टिंगे कर वहीं निक्स दे गया साठी ऑफिंट ने पास हिंगे पहर हुशना विल्कुल आप न ही है मेरे कि आ रही है आवाज है कि एक से पुरी अच्छी आवाज आएगी कि यह अब जुचिए कर सकता हूँ अब आपकोर्य ने सारे टेश्टिंग लिखाया मैंने सारी तेस्टिंग अब वीपी सुगर सांस की तखलेप सारी बीमारियं बता दी उसने आर तरेकी दवाइएं लिग दिख दी कि कि बोलो कल से दवाइएं चालू करो दिमार्ट में बैट किया कि दवाइएं नहीं लेनी इसके लिए क्या करना चाहिए को इसे ने सजेश्ट किया आप योगा करो आप योगा करो तो फिर योगा जोइन किया आज नतीजा है डेट साल के अंदर पैंतिस किलो वजन लॉस हुआ और उसी डॉक्टर के पास वही रिपोर्टे लेके गया डॉक्टर ने का यह आप ही है जो एक साल पहले आया थे मैंने का यह मैं हुँ कि आज मुझे कोई तकलीब नहीं है कोई प्रॉब्लम नहीं है पहली बात दूसरी बात कमाई को छोड़ते वे तुकान को छोड़ते वह इंकम को चोड़ते वह फर्स प्राइटी देता हूं मिया अपने योगा के लिए कुछ भी कैसा भी काम हो लेकिन योगा क्लास में किस गुए जिए थे सो मच अशवाच जी आशवाच जी अशवाच जैनल जी किन वस मैं अच्छी शिशा नहीं हूँ कि मैं नॉट सो मच रेगूलर सम्टाइम्स को को रोना का राइम कर ला फिर मेरा रेगूलर ही रहता है और एक मेरा क्वेशन था ही जो यह प्रानायाम करते हैं तो कितना देर जैसे एक तो मौनिंग में कर लो तो खाली पेटे पर ऐसे लंच के बाद और इवनिंग के खाने के कितने गैप के बाद हम कर सकते हैं चाहिए चार से पास कंटे का अच्छा और एक मैं मेरे को जैसे मौनिंग में अक्सर विंटर हो या बारिश हो तो थोड़ा सा कफ का थोड़ी देर तक आदा पॉंट घंटा ऐसा लगता है थोड़ पर जैसे नॉर्मल रुटीन शुरू होता है तो ठीक रहता है लेकिन मौनिंग में मुझे थोड़ा थोड़ा इंफेक्शन रहता है जैसे का लगता है या कहीं भार खाना खाती हूं या कुछ छंडा या लसी तो यह चीज़ें कम लेती हूं पर इसके उसमें योगा या प् अच्छा है आप उसका अभ्यास करेंगे तो यह चीज़ें पर गले पे रहता है काफ़ें पो चला जाएगा इसके लाप अब भल्दी के गादल सुझ करें सुबह जब जब भी आपना ब्रश करते हैं तो उसमें रुटीन ऐसा बना लें क्या अधा चामा स्टेरम पाने पे जब लोग में बहुत थोड़ा पीस्फ़ल होता है तो सम्टाइम थोड़ा नीम जया लगती है अच्छा लग रहा है लगास को इना सब्सांने लोक्री निया है , पुछ को नो को इसलमी मैं तुर पुछ के साहए। नहीं करते हैं, झोो हाट एक जी है भी कि इन Аल एक जाता थोड़ साहत भी चहते हैं बढ़ बढ़ दो बढ़ बढ़ एक रखते हैं लेकिन अपूट साथ है तो प्रिष्वास ना आने जा रहा हैं तो बढ़ दा इन चलिबागा है लेकिन आप कोई मुजिक कोई साथ में लगा करें तो जहां इसके साथ में दाएगा तो अपके अच्छे से करता है प्राणायाम बताया यह सीटली और सीटकारी जो इसके लिए बता मेरी आवाज आरही है तो इसमें आपने बताया है कि आप इसमें अपनी भूप और प्यास दोनों पर कंट्रोल कर सकते हो तो यह आपके वेट लोस के लिए कितना इफेक्टिव होता है कि आपकनें आपके वेट्चित को अब्याठी को ऊच्टिती आपनी हिए इसमेड़्यू का जोकैंटीशी प्रूप ढूंगर्पा जाती कि अद्ब कर एगए तो आपको नॉनमल सी दिए लेकिन उसका आपको नहीं सुचे कि भरोज भूख लग रही है और प्रणाय। तो वोग को शान करता है उसके काम आए तो इसके काम नहीं है। करने से सिग्वेट करने से घर साथ जितने लोग नहीं बढ़ रहे हैं उसे ज्यादा खाना करते हैं। कि अगरे हैं वो इक ऐलेंस हो जाएगी तो पॉटी को चितना जरूरत है उसी समय लगें कि दिन पर के ओवर इटिंग बन जाएगी। अभी क्या होता हैं को जैसी कोई चीज नजर आई हमने पठा दी उसको हमने फ्रिज कोला चॉटलेट पड़ी थी कुछ पड़ा दा में उटाएगी। तो वो इस चीज हमारे गलत प्रमिटी होती है। वो ठीट करने में आपको प्रना यह कां करेगा। इसलिए मन बताया था कि उसमें आपको एक रैगुलर होना जरूरी आपको डिसीप्लेंट होना जरूरी है। फिछे यह पॉइंट इसलिए कामाईगी। जयित आतता है। जहना होता है थाइर अचीज है। जानों जानों क्रिकते वि burner होता है। àso कि आपर हूंगर तानों नहीं हुआ है। इसे समय के लिए आपको अप्षिन रखिए जैसे फिरीज में हमें सब्सक्राइब तो नुक्सान कर जाएंगे तो ऐसे समय में आपने खा लिया उसको खा लिया इस तरीकिसे ऑप्षिन आपको लेने पड़ी हैं होता ही है जब कभी-कभी जैसे डायोप्टिक हैं थायरोड वाले हैं जिनको बार-बार ठाना लेने की कहते हैं या करती है बार-बार तो भूखिय नहीं देना है लेकिन उसक आप खालो या आप खीरा कालो तो दॉनर देसे जो आप रेगुलरर लोगे तो रोज नहीं से फिर आपको उसकी तरह समस्क्राइब करता जाएगे इस तो जैसा कि मैंने प्रॉमिस किया था आपको एक बताऊगा तो जो जो लग्ती लोग हमारे साथ सब्सक्राइब करें जाती है इंग्रीशी अपनी कुटिया गुमाने के लिए पर राजा कुटिया को बताता नहीं तो बताता नहीं था सब्सक्राइब करते हैं मतलग कि याम ध्यान करते हैं तो ध्यान मेडिटेशन हो चीज़ है कि कुछ भी नहीं करना है यहीं मेडिटेट करना है एक अलग परकार नहीं की व्याक्त रहें हैं अब अपने आखों को बंद करेंगे आप अराम से बैठ जाये इस्थान पर आखों को बंद करने अपर इश्वास को यहां नाशी का पर मेंसुट करेंगे यहां से नाग से अपर जाती है यहां घ्रकुटी पर उसको अनुबब करें आखों को बंद रखते हुए ही आपको सिर्फ इतना करना है कि आपकी पूरे दिनींसे जो भी समस्या है कि आपी फिसिकली म सब्सक्राइब को आप यहां से ले जाते विए उस समझ रहे हैं चोटी सीजिए अगर बाइचाज आपको लगता है किड्नी से रिलेटेड़ कोई शूट हो गया है तो उस ब्रीद को इन करते वे किड्नी तक पहुंचाने की कोशिश करें अगर आपको सरदर्द है तो आप अगर अंगुली में दर्द है व्रीद को लिजाते वे अंगुली में दर्द है आपको जिस दिन कभी लगे कि किसी पुटिबलर पाट में है बिफोर टेकिंग तपिल और मेडिसिन तो ट्राइब आप उस प्रान शक्ति को महां तक पुचाईए बाहर पार पुचाईए और जल्द है कि एक पुटना जल्द हमें पुचाई अपके पास उसका क्या सॉलूशन के ओपर उस प्रांट को लेकर भी जाए उस पिचाद के ओपर ने लगें पुची आपको रिजर्ट देने लगें लिए कुछ दिन की प्रैक्टिस आप करेंगे तो जो प्रैंट पास आप है बॉडि लेवल पर इंट वी खैज भी आपको बहुत उच्छा है यह बश्चों को करा छा कnormत कि हुआ है भी एक सो works already देखे लिए समय ठाहिए हुग को किया होगा और आपको उड़ों तिया हमेशा हाफ Kr Ayam आपको कभी भी लगे आपको तरनायाम से संबने कि लोग से संथे कोई और ने क्वैरिल है तो एनी टाइम आपके पास नंबर से आप मैसेज करें और अपकोई तरह का आपके शक्मादया ओगिए जक्वाइब नाइस तरह की सम्फारी तरह को जए अपर जबते शक्क्राइब झाय मस्ट एमिचे रो नसमीं